हेलो बच्चों, सभी को नमस्कार। आज का जो हमारा लेक्चर है उसमें हम डिस्कशन करेंगे आवेशन की विधियाँ। कौन सी आवेशन की विधियाँ कौन कौन सी होती हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, आज का जो लेक्चर है उसमें हम क्या पढ़ेंगे, आवेशन, आवेशन की विधियाँ, यानी कि किसी पदार्थ को हमें आवेशित करना है, method of charging, ठीक है, उसमें कौन कौन सी विधियां हम पढ़ने वाले हैं। तो तीन प्रकार की विधि हैं, यानी कि किसी पदार्थ को तीन प्रकार से हम आवेशित कर सकते हैं। यानी कि किसी पदार्थ में आवेश स्थानांतरित हमें करना है एक वस्तु से दूसरी वस्तु में, तो उसकी कितनी विधियां हैं, तीन विधियां हैं। पहली विधि है जिसको कहते हैं घर्षण विधि। क्या कहते हैं? घर्षण विधि, यानी कि फ्रिक्शनल, Frictional method. क्या बोलते हैं? Frictional method. पहली विधि घर्षण विधि। दूसरी विधि है जिसको बोलते हैं प्रेरण विधि। क्या बोलते हैं? प्रेरण विधि, Induction method. क्या बोलते हैं? Induction method. और तीसरी जो विधि है उसको बोलते हैं चालन विधि। कौन सी विधि? चालन विधि। चालन विधि यानी कि कंडक्शन, Conduction method. इन तीनों ही विधि के बारे में हम आज चर्चा करेंगे, जो आवेशन की विधियां हैं। यानी कि किसी पदार्थ को आवेशित हमें करना है तो तीन विधियों के द्वारा हम उसको आवेशित कर सकते हैं। <clears throat> कौन कौन सी विधि? घर्षण विधि, प्रेरण विधि या चालन विधि। अब इसमें क्या क्या है, कैसे इनका यूज करते हैं, कैसे ये कार्य करती हैं, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले विधि के हम बात करें। सबसे पहले विधि जैसे कि यहाँ पर लिखी गई है, कौन सी है? घर्षण विधि। तो सबसे पहले विधि घर्षण विधि। सबसे पहली कौन सी है? घर्षण विधि। तो घर्षण विधि में क्या होता है, किस प्रकार से वस्तुओं को आवेशित किया जाता है, ठीक है। अब देखिए, काफ़ी जगह आपको ये देखने को मिलेगा, सुनने को मिलेगा कि आवेश को उत्पन्न कर रहे हैं। उत्पन्न उत्पन्न नहीं किया जाता आवेश को। आवेश को क्या कर सकते हैं हम? स्थानांतरित करते हैं एक वस्तु से दूसरी वस्तु में, ठीक है। उत्पन्न नहीं करेंगे, ना ही उसको नष्ट किया जा सकता है। किसके कारण? आवेश के संरक्षण नियम के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, हमारा जो आज की पहली विधि है वो है घर्षण विधि। इसमें क्या-क्या हमें पता होना चाहिए, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। तो इसके लिए देखिए, कम से कम पहला पॉइंट है, कम से कम, कम से कम दो पिंड हो, दो पिंड या वस्तुएं होनी चाहिए, पिंड या वस्तु हो, तो कम से कम कितनी हो, दो हो, अकेली नहीं हो सकती। दूसरा क्या है, दूसरा ये है कि कोई भी, कोई भी पिंड आवेशित न हो, आवेशित न हो, यानी कि जो भी हम ले रहे हैं, कम से कम दो ले रहे हैं, वो कैसे होने चाहिए, उदासीन होने चाहिए। कैसे होने चाहिए, उदासीन, वो आवेशित पहले से नहीं होने चाहिए। तीसरी जो इसकी मेन है वो है कि जो वस्तु हम ले रहे हैं, वस्तु, ठीक है, उनकी वस्तु या पिंड हम कह रहे हैं, उनकी प्रकृति, जो प्रकृति है वो क्या हो, अलग-अलग होनी चाहिए। क्या हो, अलग-अलग हो। ये तीन कंडीशन हमें पता होनी चाहिए। कौन सी विधि में, घर्षण विधि में कम से कम दो वस्तु या पिंड होने चाहिए, कोई भी आवेशित वस्तु इसमें नहीं ली जाती है, ठीक है। तीसरा क्या है, वस्तु जो भी हम लेंगे उनकी वस्तुओं की प्रकृति अलग-अलग होनी चाहिए। जैसे दो लोहे की छड़ हम लेंगे तो उसमें घर्षण विधि के द्वारा आवेशों का स्थानांतरण नहीं होगा, ठीक है। तो यानी कि समान प्रकृति की नहीं होनी चाहिए, वो कैसी होनी चाहिए, अलग-अलग प्रकृति की होनी चाहिए, ठीक है। अब इसको देखिए क्या है, सिंपल तरीके से हम बात करें कि किस प्रकार से घर्षण के द्वारा आवेश एक वस्तु से दूसरी वस्तु में स्थानांतरित होता है। तो देखिए इसके लिए हम एग्जाम्पल की बात करें, मान लो एक पिंड या वस्तु है, ठीक है, जो है सिल्क, क्या है, सिल्क हम कहें, ठीक है, यानी कि रेशम का कोई कपड़ा हमने लिया, और एक हमने लिया यहाँ पर ग्लास रोड, क्या ले ली, ग्लास रोड हमने ले ली, यानी कि कांच की छड़, कांच की छड़, इस प्रकार से हमने इसको मान लिया। ये वस्तु ए है, ये वस्तु क्या है, बी है। तो दोनों की प्रकृति अलग-अलग हो गई। प्रारंभ में दोनों ही क्या है, उदासीन है, इनके ऊपर कोई आवेश पहले से नहीं है, ठीक है। अब देखिए हम जब इसमें करेंगे, इनको रब करवाएंगे, क्या करेंगे, रब, यानी कि इनको घर्षण इस प्रकार से हम करेंगे, तो जैसे घर्षण करेंगे इसके बीच में ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है। क्या हो जाती है, ऊष्मा, ठीक है। उस ऊष्मा के कारण इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है। किसका स्थानांतरण होता है, इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो ग्लास रोड से कहाँ चले जाते हैं, रेशम के कपड़े पर, ठीक है, या सिल्क पे। तो यानी कि यहाँ पर ऋणात्मक आवेश आ जाता है। क्या आ जाता है, ऋणात्मक आवेश। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आ गए, तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की कमी हुई तो उस कमी को धनात्मक आवेश द्वारा पूरा किया जाता है। तो यानी कि इस प्रकार से घर्षण, जब हम घर्षण करवाते हैं, इनमें क्या करवाते हैं, घर्षण, तो हीट होगी। क्या होगी, जो बॉडी है वो हीट हो जाएगी, उष्मा आ जाएगी। उष्मा के कारण यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है और ग्लास रोड से कहाँ चला जाता है, रेशम के कपड़े में चला जाता है, सिल्क में चला जाता है। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो गई तो ये ऋणावेशित हो जाती है और ये धनावेशित हो जाती है। अब इसका कारण क्या है कि यहाँ पर हमें पता कैसे लगे कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आएंगे, यहाँ पर धनात्मक आवेश आएगा। तो इसके लिए देखिए हमें पता होना चाहिए कार्यफलन का। किसका पता होना चाहिए, कार्यफलन, ठीक है, जिसको W के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। कार्यफलन क्या होता है, कार्यफलन वह न्यूनतम ऊर्जा होती है, ठीक है, एक प्रकार की ऊर्जा है, ठीक है, वह न्यूनतम ऊर्जा जो किसी पदार्थ से इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालने के लिए आवश्यक होती है, उसको हम क्या कहते हैं, उस पदार्थ का कार्यफलन कहते हैं। यानी कि वह न्यूनतम ऊर्जा जो किसी पदार्थ से इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालने के लिए क्या होती है, आवश्यकता होती है, उस ऊर्जा को हम क्या कहते हैं, उस पदार्थ का कार्यफलन कहते हैं। यानी कि जिसका कार्यफलन ज़्यादा होगा, जिसका कार्यफलन ज़्यादा होगा उससे इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। यानी कि यहाँ पर कार्यफलन ज़्यादा है तो अधिक ऊर्जा हमें चाहिए। क्या चाहिए, अधिक ऊर्जा हमें चाहिए, ठीक है। और यदि कार्यफलन कम है तो इससे इलेक्ट्रॉनों को निकालने के लिए हमें कम ऊर्जा की आवश्यकता होगी। क्या होगी, कम ऊर्जा की आवश्यकता हमें पड़ेगी। तो यहाँ पर कुछ ऐसा ही है, यहाँ पर मान लो डब्ल्यू ए और ये है डब्ल्यू बी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम कहें कि इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर आ गए, यहाँ पर धनात्मक आवेश आ गया, यहाँ पर ऋणात्मक, तो इसका कार्यफलन किसका ज़्यादा है, किसका कम। तो ये याद रखना, जिसका कार्यफलन ज़्यादा होगा, दो पदार्थों को जब हम घर्षण करवाएंगे, जिसका कार्यफलन ज़्यादा होगा वो क्या करेगा, वो इलेक्ट्रॉनों को, इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करेगा। जिसका कार्यफलन ज़्यादा होगा वो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करेगा, और जिसका कार्यफलन कम होगा वो इलेक्ट्रॉनों को क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों को त्यागेगा, यानी कि त्याग करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको परिभाषित किया जाता है कि जब दो वस्तुओं को घर्षण किया जाता है तो इसमें हीट, ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है, जिसके कारण आवेश का स्थानांतरण होता है। वो किसके ऊपर निर्भर करता है, वो कार्यफलन के ऊपर निर्भर करेगा। जिस पदार्थ का कार्यफलन ज़्यादा होगा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर सिल्क का, यहाँ पर हम लिखें तो डब्ल्यू ए का मान किससे ज़्यादा हो गया, डब्ल्यू बी से ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पर ये जो सिल्क है इसका इससे इलेक्ट्रॉनों को निकालने के लिए इसके कंपेयर में ज़्यादा ऊर्जा हमें चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, जिसका कार्यफलन ज़्यादा है वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और जिसका कार्यफलन कम होगा वो इलेक्ट्रॉन को त्याग देगा। तो यानी कि इसका कार्यफलन यहाँ पर डब्ल्यू बी हमने माना वो कम है और इसका डब्ल्यू ए जो है वो क्या है, ज़्यादा है। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन किस में आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे। इसी कारण से जो सिल्क है वो ऋणावेशित हो जाता है और ग्लास रॉड क्या हो जाती है, धनावेशित हो जाती है। तो ये मेथड कौन सा है, घर्षण। जब इनको का क्या करेंगे हम, घर्षण आपस में करवाते हैं, उस प्रक्रिया के दौरान ऐसा होता है। ठीक है, तो ये समझ में आया सबको अच्छे से। तो यहाँ पर घर्षण विधि ये थी। ठीक है, तो घर्षण विधि के लिए हमें कार्यफलन, वैसे आपको बुक वगैरह में देखने को मिलेगा तो वहाँ पर ऐसा ही है कि दो वस्तुओं को हम घर्षण करवाएंगे। घर्षण करवाने से क्या होगा, घर्षण करवाएंगे तो उनमें इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण हो जाएगा। लेकिन मेथड यहाँ पर जो हम बात करें कि ऐसा होता क्यों है, तो उसका कारण क्या है, कार्यफलन, कि जिसका कार्यफलन ज़्यादा होगा वो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करेगा और जिसका कार्यफलन कम होगा वो इलेक्ट्रॉनों को त्याग देगा। ठीक है, तो जिसके ऊपर यानी कि कार्यफलन ज़्यादा होगा वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगा, ऋणावेशित हो जाएगी, और जो त्याग देगा वहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, जिसकी पूर्ति कौन करेगा, धनात्मक आवेश करेगा। अब दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड है प्रेरण विधि। क्या है, प्रेरण विधि। तो प्रेरण विधि में भी क्या-क्या रिक्वायरमेंट हमें होनी चाहिए। पहला, कम से कम, कम से कम, कम से कम दो पिंड हो, दो पिंड या वस्तु हो। ठीक है, अच्छा, दूसरा, कोई भी एक, दोनों में से कोई भी एक या दोनों, कोई भी एक हो सकता है या दोनों ही क्या हो सकती हैं, आवेशित होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, आवेशित होनी चाहिए। जबकि घर्षण विधि में कोई भी आवेशित नहीं होनी चाहिए थी, इसमें क्या कोई भी एक या दोनों ही आवेशित हो सकती हैं। ठीक है, तीसरी कंडीशन क्या है इसमें, तीसरी कंडीशन की बात करें हम तो जो प्रकृति है, जो पदार्थ है, जो प्रकृति है वो क्या हो, वो प्रकृति समान, समान या अलग-अलग या अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है। जो पदार्थ हम ले रहे हैं उनकी प्रकृति समान या अलग-अलग हो सकती है, जबकि घर्षण विधि में दोनों ही वस्तुएं कैसी होनी चाहिए, अलग-अलग होनी चाहिए। और यहाँ पर समान भी हो सकती हैं या अलग-अलग भी हो सकती हैं, दोनों में से दोनों भी आवेशित हो सकती हैं या कोई एक भी आवेशित हो सकती है। यहाँ पर कोई दोनों वस्तुएं उदासीन नहीं होनी चाहिए और कम से कम दो पिंड होने चाहिए। अच्छा, इस विधि में ये जो विधि है उसमें हम क्या करेंगे, बिना स्पर्श किए हुए, बना बिना स्पर्श किए आवेश का क्या किया जाता है, स्थानांतरण, बिना स्पर्श किए हुए किए हुए आवेशित करना, यानी कि किसी पदार्थ को बिना स्पर्श किए हुए हम क्या करेंगे, आवेशित करेंगे। तो जब पूछ लिया जाए कि ऐसी कौन सी विधि है जिसमें बिना स्पर्श किए हुए वस्तु को हम आवेशित करते हैं, वो कौन सी विधि है, प्रेरण विधि। कौन सी विधि है, प्रेरण विधि। ठीक है, तो याद रह जाएगा। तो इसमें क्या क्या कंडीशन है, कम से कम दो पिंड होने चाहिए, दोनों में से कोई भी एक या दोनों आवेशित हो सकते हैं। दूसरा, दोनों की प्रकृति समान या अलग-अलग हो सकती है। ठीक है, अब इसको एक्सप्लेन हम करते हैं कैसे। ये तो इसकी कंडीशन है, क्या होना चाहिए, बिना स्पर्श किए हुए हम इस विधि के द्वारा क्या करते हैं, वस्तुओं को आवेशित करते हैं। तो देखो, मान लो कि ये एक वस्तु पिंड हमने लिया और ये पॉजिटिव है, यानी कि ये आवेशित है, ये क्या है, आवेशित है। ठीक है, और इसको किसी कुचालक स्टैंड पर हमने रख दिया। अब मान लिया ये बॉडी ए है, अब इसके पास में एक दूसरी बॉडी हम लेकर के आए, बी बॉडी। क्या लेकर के आए, बी बॉडी हम लेकर के आ रहे हैं। पहले ये उदासीन है, पहले क्या है, ये उदासीन है। ठीक है, ए और बी, जिसमें से ए धनावेशित है और बी उदासीन है। अब इसको इसके पास में लेकर के आएंगे। ठीक है, तो पास में लेकर के आएंगे तो हमें पता है कि जो उदासीन वस्तु होती है उसमें जितना धनात्मक आवेश होता है उतना ही क्या होता है, ऋणात्मक आवेश होता है। तो यहाँ पर कुल आवेश जो होगा इन दोनों का योग वो जीरो यानी कि उदासीन हो गई, लेकिन जितना धनात्मक है उतना ही उसमें क्या है, ऋणात्मक आवेश है। तो यानी कि यहाँ पर प्लस और माइनस है, लेकिन वस्तु क्या है, उदासीन। उसका मतलब हुआ कि धनात्मक और ऋणात्मक दोनों मान क्या है इसमें बराबर है। तो जैसे इसको इसके पास लेकर के आएंगे तो यहाँ पर धनात्मक आवेश है, तो जो ऋणात्मक आवेश इसके हैं वो इसकी ओर यहाँ पर आकर्षित हो जाते हैं। ठीक है, यानी कि ऋणात्मक आवेश यहाँ पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर इधर वाले भी इधर आ जाएंगे इस प्रकार से। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इधर आ गए तो इधर किसकी कमी हो गई, धनात्मक आवेश की, सॉरी इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई। तो यहाँ पर जैसे इलेक्ट्रॉन की कमी होगी तो यहाँ धनात्मक आवेश इस प्रकार से आ जाता है। ठीक है, यानी कि जब धनावेशित वस्तु के पास किसी उदासीन वस्तु को हम लेकर के आएंगे जिसमें धनात्मक और ऋणात्मक आवेश बराबर हैं, तो यहाँ पर इस धनात्मक आवेश के पास में ऋणात्मक आवेश आ जाएगा। तो यहाँ इधर वाले हिस्से पे इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, जिसकी पूर्ति कौन करेगा, धनात्मक आवेश करेगा। ये पहली प्रक्रिया। अब उसके बाद में कि जो वस्तु ए हमने ली जिसको हमने आवेशित कर रखा है पॉजिटिव, क्या कर रखा है, पॉजिटिव। ठीक है, तो इसमें इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूशन होगा। अब बी जो है उसके ऊपर ये ऋणात्मक हो गया, ठीक है, और ये धनात्मक इस प्रकार से, या ऐसे बना दो, बाहर भी बना सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। जैसे ये इधर नेगेटिव आ गया, ठीक है, इस प्रकार से, और इधर क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि इस प्लेट के इस सिरे को ग्राउंडेड कर देते हैं। क्या कर देते हैं? ग्राउंडेड, यानी कि भू संपर्कित। क्या कर देते हैं? भू संपर्कित, यानी कि पृथ्वी से हम जोड़ देते हैं इसको, इस वाले हिस्से को। तो पृथ्वी से जोड़ेंगे तो पृथ्वी से इलेक्ट्रॉन कहाँ आएंगे? यहाँ पर आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आने से जितने यहाँ पर पॉजिटिव आवेश हैं उतने ही नेगेटिव आ जाएंगे, जिससे ये क्या कर देंगे? कैंसिल कर देंगे एक दूसरे को। तो यानी कि इस प्रकार से इसको हम हटा लें और इस वस्तु को भी हम हटा लें, यानी कि पिंड ए को भी हटा लें और जो भू संपर्कित किया उसको भी हटा लें, तो हमें कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा कि ये बी बॉडी है, हमने ए को हटा लिया तो हमें इस प्रकार से देखने को मिलेगा कि ए को हमने हटा लिया इससे और बी से जो भू संपर्कित था उसको भी हटा दिया, तो धनात्मक आवेश तो कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया? नेगेटिव चार्ज। वो इस प्रकार से इसके ऊपर क्या हो जाएगा? चारों तरफ फैल जाएगा। तो बी डी बॉडी जो बी है, क्या है? बॉडी बी है, जो वस्तु बी है वो कैसी आवेशित हो गई? ऋणावेशित हो गई। कैसी हो गई? ऋणावेशित। तो यहाँ पर हमने वस्तु को स्पर्श नहीं किया, बिना स्पर्श किए हुए उसमें क्या किया? आवेश का स्थानांतरण कर दिया। ठीक है, अब यहाँ पर हमने इसको ऋणावेशित किया। अब हो सकता है कि हमें कोई किसी वस्तु को धनावेशित करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे? ए को ऋणावेशित पहले से कर लेंगे, तो यहाँ पर वही प्रक्रिया चलती जाएगी कि इसको यदि नेगेटिव चार्ज हमने कर रखा है तो यहाँ पर इधर पॉजिटिव आ जाएगा, इधर नेगेटिव आ जाएगा, तो यहाँ से अर्थ से कनेक्ट कर देंगे, फिर हटा लेंगे तो वहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा। तो इस विधि के द्वारा हम वस्तु को धनावेशित या ऋणावेशित कर सकते हैं। ठीक है, तो ये विधि कौन सी है? प्रेरण विधि, जिसमें बिना स्पर्श किए हुए हम क्या करते हैं? आवेशों का स्थानांतरण करते हैं और वस्तु को क्या कर लेते हैं? आवेशित कर लेते हैं। अब तीसरी विधि है, तीसरी विधि है जो कौन सी है? चालन विधि। कौन सी विधि? चालन विधि, कंडक्शन विधि। अब इसमें क्या होता है, इसकी भी शर्त होनी चाहिए। तो इसके लिए क्या शर्त है? इसके लिए कम से कम, कम से कम कितनी, कम से कम दो, कम से कम दो पिंड हो। ठीक, दूसरा कोई भी एक, कोई भी एक या दोनों क्या होने चाहिए? कोई भी एक या दोनों आवेशित होने चाहिए। कोई भी एक हो सकता है या दोनों भी क्या हो सकते हैं? आवेशित होना चाहिए। कोई भी एक वस्तु या दोनों ही वस्तु क्या हो सकती हैं? आवेशित हो सकती हैं। तीसरी कंडीशन, प्रकृति, प्रकृति समान या अलग-अलग, समान या अलग-अलग हो सकती है। ठीक है, अच्छा, इसमें हम स्पर्श टच करते हैं, क्या करते हैं, टच करते हैं, कनेक्शन करते हैं चालन विधि के द्वारा। कैसे किया जाता है वो देखिए। मान लो कि दो पिंड हमारे पास हैं, क्या है, दो पिंड, ये पिंड ए ले लिया और ये पिंड हमने ले लिया बी पिंड। ठीक है, हमने मान लिया कि इसके ऊपर चार्ज है क्यू ए और इसके ऊपर चार्ज है क्यू बी, इस प्रकार से। ठीक है, ये बॉडी हो गई बी, ये ए है और ये बी है। ठीक है, अब चालन विधि के द्वारा, तो चालन करने के लिए यानी कि आवेश को स्थानांतरित करना है, और कौन सी विधि है, चालन विधि। तो यहाँ पर इसको किसी तार से हम जोड़ देते हैं, क्या कर देते हैं, तार से हम इसको जोड़ते हैं, तो आवेश का स्थानांतरण होगा, या तो इस वस्तु से इसमें होगा या इससे इसमें होगा। वो हमें कैसा पता लगे, तो उसको पता करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि आवेश का जो स्थानांतरण होता है वो कैसे होता है। आवेश का स्थानांतरण हमेशा उच्च विभव से, कहाँ से, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर, किधर होता है, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होता है, विभव की ओर होता है। ठीक है, बहुत बढ़िया होता है उच्च विभव से निम्न विभव की ओर। और कब तक होता है, जब तक, जब तक दोनों का, जब तक दोनों का विभव, दोनों का विभव समान नहीं हो जाता, विभव समान नहीं हो जाता, नहीं हो जाता। ठीक है, तो यहाँ पर मान लें कि इस बॉडी का विभव है वी ए और इसका है वी बी, तो कब तक आवेशों का स्थानांतरण होगा, जब तक दोनों का मान यानी कि वी ए का मान किसके बराबर नहीं हो जाता, वी बी के बराबर नहीं हो जाएगा। तो मान लिया हमने वी ए का मान किससे ज़्यादा है, वी बी से ज़्यादा है। तो अब पता लग गया होगा कि आवेश उच्च विभव किसका है, बॉडी ए का है, और निम्न विभव किसका है, बी का है। तो ए से कहाँ जाएगा, बी की ओर आवेश स्थानांतरित हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से ये बॉडी क्या हो जाएंगी, यदि ये आवेशित है या अनावेशित है जो भी हो, ठीक है, आवेशों का स्थानांतरण हो जाएगा। वो कैसे होगा, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होगा, और कब तक होगा, जब तक दोनों का विभव क्या नहीं हो जाएगा, समान नहीं हो जाएगा। तो फाइनली जैसे ही मान लो इनका कॉमन विभव पोटेंशियल V हो गया, ठीक है, वी ए बराबर वी बी बराबर ये हो जाएगा, जैसे ही बराबर वी, इसका भी वी हो गया और इसका भी वी हो जाएगा, तो आवेश है स्थानांतरण होना बंद हो जाएगा। अब इसमें पूछ लिया जाए कि मान लो कि इसमें जैसे ही वस्तुएं आवेशित हो गई, क्या हो गई, आवेशित हो गई, तो आवेशित होने के पश्चात इसके ऊपर कुल आवेश कितना है और इसके ऊपर कुल आवेश कितना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कुल आवेश निकालने के लिए क्यू ए plus Q B upon two, ऐसे हम इसको सॉल्व करेंगे। यानी कि इसका कुल आवेश और इसका कुल आवेश, उन दोनों का औसत ले लेंगे तो वही आवेश बाद में जैसे ही आवेशित हो जाएंगे, तो यानी कि अब ये आवेशित हो चुके हैं तो ए और बी के ऊपर जो आवेश होगा ये भी Q हो गया और ये भी Q, और उस Q की वैल्यू इस फॉर्मूले से हम निकाल लेंगे। यानी कि दोनों के ऊपर क्या आ जाएगा, बराबर आवेश आ जाएगा। क्या आ जाएगा, बराबर। कब, जब दोनों का विभव क्या होगा, समान हो जाएगा। तो ये विधि है, इस विधि को हम बोलते हैं चालन विधि। तो चालन विधि में क्या होता है, किसी तार के द्वारा हम जोड़ते हैं और आवेश का स्थानांतरण होता है कहाँ से, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर। और कब तक होता है, जब तक कि दोनों का विभव समान नहीं हो जाता। और जब वो आवेशित हो चुकी हैं तो अंतिम अवस्था में आवेशित होने के बाद अगर उनको अलग-अलग हम करेंगे तो आवेश कितना होगा, उसका मान इस सूत्र की सहायता से हम ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हमने आवेशन की विधियां पढ़ी। ठीक है, कितने प्रकार की, तीन प्रकार की, कौन-कौन सी थी, घर्षण विधि, प्रेरण विधि और चालन विधि। तो इससे आगे का जो लेक्चर है उसमें हम आवेश के मात्रक क्या होता है, आवेश का मात्रक क्या है, उससे संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स हैं, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स, उसको हम सॉल्व करेंगे। यदि आपको लेक्चर अच्छा लगे तो जल्दी से कमेंट्स कीजिए और जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले। Thank you.